Good morning dear student आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे sources of revenue means Gupta period के टाइम पर जो रेवेन्यू जो आता था वो कहाँ से आता था, उसके सोर्सेज क्या थे। In the Gupta period land revenue was the main source of income of the state. Following type of taxes are describe in the contemporary literary documents. Gupta period की बात करें तो गुप्त पीरियड में जो इनकम का जो मेन सोर्स जो था स्टेट का, स्टेट का मतलब जो राज्य, गुप्त स्टेट जो थे वो, उनका जो मेन सोर्स जो था वो लैंड रेवेन्यू था। और जो उस ज़माने की जो लिटरेरी जो डॉक्यूमेंट्स जो है उसमें नीचे लिखे हुए जो टैक्स हैं जिसको मेंशन किया गया है, कंटेम्प्रेरी जो लिटरेरी बुक्स, यानी कि उस ज़माने की जो लिटरेरी बुक्स जो थी उस, उसमें डिफरेंट टाइप के जो टैक्सेस जो है उसको मेंशन किया गया है। Monetary value equal to one six portion of the produce gained from the land property was given to the king. Means जो लैंड रेवेन्यू जो था वो कितना लिया जाता था, जो प्रोडक्शन होता था उसका वन सिक्स पोर्शन जो था वो एज ए टैक्स कलेक्ट किया जाता था और फिर वो जो था वो किंग को दे दिया जाता था। भोग, the tax daily given to the king in the form of fruits, vegetables and flowers etcetera. तो भोग क्या था? भोग जो था वह गुप्त पीरियड का एक टैक्स था। किस टाइप का टैक्स था? डेली गिवन टैक्स, यानी कि रोज की रोज दिया जाता था। किस टाइप में दिया जाता, क्या फॉर्म थी उसकी? तो फ्रूट्स दे सकते थे उसमें, वेजिटेबल्स दे सकते थे, फ्लावर दे सकते थे, या डेली यूजेस की कुछ चीज़ें जो थी, एडिबल चीज़ें हैं, वो चीज़ें जो थी वो रूलर्स को दी जाती थी, वो था भोग। तो भोग गुप्त पीरियड के टाइम पर एक डेली गिवन टैक्स था। ऊपरी कर एंड उदरंग, ये भी दोनों टैक्स हैं। ये जितने भी टैक्स हैं उसको आपको नोटबुक में नोट डाउन करना है और उसके आगे मेंशन करना है कि भोग किस टाइप का टैक्स था, ऊपरी कर किस टाइप का था, या आगे जितने भी फर्दर आने वाले वो। ऊपरी कर and Udrang, these are the types of taxes on land occupied by the public. The mode of payment of taxes during Gupta period was allotted in cash as well as in the form of cereals. अब बात करते हैं ऊपरी कर और उदरंग दोनों जो टैक्स थे। अब टैक्सेस पे करने का जो तरीका था उसमें दो टाइप का था। एक तो कैश फॉर्म में भी उसको पे किया जा सकता था, दूसरा था वो सीरियल फॉर्म में। सीरियल का मतलब होता अनाज। तो गुप्त पीरियड के टाइम पर जो कैश टैक्स पे किया जाता था उसको हिरण्य कहा जाता था। इसको टिक लगाना है। What was हिरण्य? तो हिरण्य was the cash tax in the Gupta period. मतलब गुप्त पीरियड के टाइम पर जो कैश में जो टैक्स पे किया जाता था उसको हिरण्य कहा जाता था। And in the form of cereal मेया या मे, सीरियल के फॉर्म में जो पे किया जाता है उसको मे कहा जाता है। सीरियल का मतलब होता है अनाज। जैसे वीट का प्रोडक्शन हुआ तो वीट का वन सिक्स पार्ट जो है वो एज ए टैक्स पे कर दिया। राइस है तो राइस का one six part as a tax pay कर दिया, क्योंकि हमने स्टार्ट में डिस्कस किया था कि जो टैक्स जो था वो प्रोडक्शन का वन सिक्स पार्ट जो था वो कलेक्ट किया जाता था। तो ऊपरी कर और उद्रंग दोनों जो थे वो टैक्सेस थे। जो टैक्स कैश में दिया जाता था उसको हिरण्य कहा जाता था, और जो टैक्स जो था उसको इन फॉर्म में दिया जाता था, इन काइंड भी बोल सकते हैं, that is called a cereal. In this period land, jewellers, edible items, salt etcetera were important item for the generation of tax by the state. Means जो स्टेट जो थी उसकी टैक्स कहाँ कहाँ से आते थे? एक तो मेन जो था बेसिकली टैक्स जो था वो लैंड रेवेन्यू से आता था, उसके बाद में ज्वेलर्स से कलेक्ट किया जाता था, एडिबल आइटम के ऊपर, साल्ट के ऊपर जो टैक्स जो थे वो इम्पोज किए जाते थे, और यही स्टेट की जो इनकम जो थी उसका मेन सोर्स थी। Limit of land revenue range from one four to one six of the total value of the produces. Taxes जो थे वो वन फोर से वन सिक्स के बीच में कलेक्ट किए जाते थे। The period is called the golden period of ancient India. Very important line, इसको टेक लगाना है। गुप्त पीरियड जो था उसको एंशिएंट इंडिया का गोल्डन पीरियड कहा जाता है, स्वर्णिम युग जिसको कहा जाता है। भारतीय इतिहास का स्वर्णिम युग किसको कहा जाता है? गुप्त एरा को या गुप्त पीरियड को। Fayan has described about the common practices, a practice of liberal religious tolerance, simple punishment system with specified codes, no use of locks in houses, absence of garlic and onion in the daily use in his commentaries. Fayan जो कि चाइनीज ट्रेवलर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के टाइम पर आया था, उसने अपनी जो बुक्स जो थी या उसकी जो डॉक्यूमेंट जो थे या उसकी जो कमेंट्रीज जो थी उसमें उसने मेंशन किया है कि उस टाइम के इंडियन लोग जो थे उनकी रिलीजियस सिस्टम क्या था, पनिशमेंट सिस्टम क्या था, किस तरह के स्पेसिफाइड कोड का यूज़ किया जाता था। गुप्त पीरियड के टाइम पर लोग जो थे वो घर के अंदर लॉक्स नहीं लगाते थे। Absence of garlic and onion, garlic और ऑनियन का यूज नहीं करते थे। Which point out the absence of crimes, means घरों के अंदर लॉक नहीं लगाना, गार्लिक का यूज न करना, ऑनियन का यूज न करना, ये सारी चीजें क्या पॉइंट आउट करती है कि उस गुप्त पीरियड के टाइम पर क्राइम नहीं होते थे, safety of property, property safe थी तभी तो लॉक लगाने की जरूरत नहीं थी, नॉन वायलेंस, एनपीटी, ऑनियन और गार्लिक का यूज न करने के पीछे उसने कहा है या हम इंडिकेट हो रहा है कि वह गुप्त पीरियड के टाइम के जो लोग जो थे वो नॉन वायलेंस और नॉन वायलेंस में बिलीव करते थे, क्योंकि जो गार्लिक और ऑनियन जो हैं उसके ऊपर कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो इस वजह से हो सकता है शायद वो उसका यूज़ नहीं करते होंगे, इसलिए उनके ऊपर वो दया रखते हो। पीटी का मतलब होता है दया। Prevailing in the public during the golden period of the ancient India, the ambition for which Ashoka had to deliver sermons for the blossoming, uh, blossoming the desired emotion in public was clearly visible during these days. Ashok के टाइम पर जो मैसेज फॉरवर्ड किया गया था नॉन वायलेंस का और पीटीनेस का, वो उसके टाइम के बाद में यानी कि गुप्त पीरियड के टाइम पर भी उसकी वो चीज़ें हैं उसका असर हम देख सकते हैं।
After Mauryas for the first time good network of political unity and well organized system were set up. Mauryan ruler के बाद में इंडियन की जो पॉलिटिकल कंडीशन जो थी वो अनस्टेबल हो गई थी, लेकिन गुप्त पीरियड के टाइम पर वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी देखने को मिलती है। Monetization of economic set up was reinforced, industries and trade were developed. The art of this era manifested uh, sophistic philosophical wisdom and Indian culture impact in the society. The statues of Mahavira, ठीक लगाना इनको। The statues of Mahavir, Buddha, Vishnu, temples of Bhitargaon, Kanpur में है Bhitargaon, Bhitri and cave picture of Ajanta Bagh, दोनों अलग अलग हैं। केव पिक्चर की बात करें तो अजंता की केव पिक्चर, बाघ की केव पिक्चर, अजंता महाराष्ट्र में, बाघ एमपी में, are outstanding evidence evidence of artistic growth, social prosperity and social harmony. अगर बात करें तो बेसिकली जो गुप्त पीरियड के जो रूलर जो थे वो वैदिक रिलीजन के फॉलोअर्स थे, विष्णु के फॉलोअर्स थे, लेकिन साथ साथ में उन्होंने महावीर, बुद्धा और जो दूसरे रिलीजन से रिलेटेड जो एविडेंस हमें मिलते हैं तो वो सोशल प्रॉस्पेरिटी और सोशल हार्मोनी का सिंबल एक तरह से आपसी भाईचारा था। In literary field Kalidas, Harisena, Vishnu Sharma produce excellent contributions. Literary field की बात करें तो महाकवि कालिदास, हरिसेन, हरिसेन जिसने प्रयाग प्रशस्ति लिखी है समुद्रगुप्त की, विष्णु शर्मा जिसने विष्णु शर्मा की पंचतंत्र की स्टोरी जो है वो फेमस है। पंचतंत्र वो बुक है जिसको दुनिया की कई सारी भाषाओं में ट्रांसलेट किया जा चुका है। Learn social scholars example Aryabhata, famous scholar की बात करें तो आर्यभट्ट, वराहमिहिर, नागार्जुन थे। Etcetera augmented the growth in the different branches of science and extended the outstage of Bharatiya culture in foreign countries also during in the Gupta epoch. Uh, certainly Gupta period was the era of progress in art, vastu, sculpture, crafts, painting, uh, launching of scientific concept, uh, flourishing kingdom, monetary elaborations around the magnificent surroundings. Very important line है, इसको टिक लगाना है। अगर आपका क्वेश्चन आता है कि भाई गुप्त पीरियड को इंडियन हिस्ट्री का गोल्डन पीरियड क्यों कहा जाता है, इसका मेन आंसर यही है क्योंकि उस गुप्त पीरियड के टाइम पर आर्ट के फील्ड में vastu, sculpture, crafts, painting, launching of scientific concept, flourishing kingdom, monetary elaborations around their magnificent surrounding, इस वजह से गुप्त पीरियड जो है उसको इंडियन हिस्ट्री का गोल्डन पीरियड कहा जाता है। On account of exciting political unity, a mighty emperor, sound economic wealth, religious tolerance and encouraging Foreigners toward Hindu religion, patronizing Sanskrit language and the escalating the wider field of Indian culture, Gupta period attained the rank of golden and the best period of uh, kingship of Indian history. इसको भी ऐड करना है। ये वेरी इंपॉर्टेंट पैराग्राफ, ये पूरा पैराग्राफ ही बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब एक तरह से आंसर है कि गुप्त पीरियड को इंडियन हिस्ट्री का गोल्डन पीरियड क्यों कहा जाता है। Shri Arvind has expressed his feeling and, and emotions about Gupta period. Indian history has never seen such a developed and a flourishing period in this in its historical span, adorned with the decent progress in different fields as well as was achieved during Gupta Empire. Means जो प्रोग्रेस इंडियन हिस्ट्री ने आज तक कभी नहीं देखी थी, ऐसी प्रोग्रेस जो आज तक कभी नहीं हुई थी वह गुप्त पीरियड के टाइम पर हुई थी। Fahien's account about Bharat. Fahien जो चाइनीज ट्रेवलर था उसके अकाउंट से भारत के बारे में क्या इंफॉर्मेशन मिलती है। Chinese travel India from 399 AD to 408, 414 AD. Means Fahien जो चाइनीज ट्रेवलर था वो लगभग 15 इयर्स तक इंडिया में रहा। 399 एडी में आया था और 414 तक वो इंडिया में रहा। He has described the economic, religious, political and the social condition of Bharat. उसके जो अकाउंट्स हैं उससे हमें इंडियन कंटेम्प्रेरी इंडिया यानी कि उस जमाने का इंडिया जो है उसकी इकोनॉमिक, रिलीजियस, पॉलिटिकल और सोशल कंडीशन के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती। In the society there was a prohibition, no use of garlic and onion. A Brahman's cult was at its high pitch of social regulations. ब्राह्मण जो थे उनको उस जमाने में सबसे हाईएस्ट पोस्ट पर रखा जाता था या सबसे उच्च समझा जाता था। Untouchability was present in the society. Society में अनटचेबिलिटी प्रेजेंट थी। अनटचेबिलिटी मतलब छुआछूत जिसको कहा जाता है। But lifestyle of people was simple and non violent. Buddhism was in the progress in frontier states. Frontier state मतलब जो गुप्त रिलीज, गुप्त एम्पायर के आसपास की जो बाउंड्रीज के जो स्टेट जो थे उसमें भी बुद्धिज्म रिलीजन था जो प्रोग्रेस कर रहा था। But it was declining its importance. Religious equality was seen in the society. Brahman cult was at its apex position. People had faith in the dominance, uh, donations and alms. Religion, rebirth seen vis-a-vis virtues in life. लोग जो थे वो दान पुण्य में विश्वास करते थे, धर्म में विश्वास करते थे, पुनर्जन्म में विश्वास करते थे, पाप और पुण्य जैसी भावनाओं में भी वो विश्वास करते थे। Concept of hell and heaven, स्वर्ग और नर्क, स्वर्ग और नर्क में भी वो विश्वास करते थे। People were happy, burden of taxes was not much, penalty system was not serve and the crimes were negligible. Means penalty system नहीं था और क्राइम जो थे वो नहीं बराबर थे, बहुत कम होते थे या नहीं होते थे। There was no fear of thieves and dacoits.
चोर उच्चकों का कोई डर नहीं था। The state did not interference in the private matters of the subject. Downfall of famous cities like Shravasti, Vaishali and Kaushambi etcetera. उस जमाना की जो या एंशिएंट टाइम की जो फेमस सिटीज जो हुआ करती थी, धीरे धीरे अब वो रुन हो चुकी थी या रुन होने की कगार पर थी। जैसे Shravasti, Vaishali, Kaushambi had begun and at the instead of them the cities of trade centers example जैसे Ujjain, Kannauj etcetera flourish and trade was in the progress. जहाँ कुछ सिटी जो थी वह धीरे धीरे रुन हो रही थी, तो जो कुछ सिटी जो थी वह धीरे धीरे प्रोग्रेस कर रही थी, जैसे उज्जैन है और Kannauj. Marketing was done mainly through cowrie या कोड़ी। मार्केटिंग जो थी या जो बिजनेस जो था वह उस जमाने में कोड़ियों से होता था। कोड़ी है या इसको कोड़ी भी पढ़ सकते हैं, सी सेल्स से बनती है जो। The citizens in Pataliputra were wealthy, they were always ready for alms and public welfare of work. ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो हमें किससे मिलती है? फायान के अकाउंट से। और फायान कौन था? फायान एक चाइनीज ट्रेवलर था और वो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य सेकंड के टाइम पर इंडिया में आया था और उसने लगभग 15 इयर्स तक 399 एडी से लगाकर 414 एडी तक इंडिया में विजिट की उसने।